नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर Sundeep Katarria और स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल पर। इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं इस माह का राशिफल, जिसमें हम चर्चा करेंगे कि कैसा रहेगा इस माह आपका करियर, धन, व्यवसाय और निवेश, शिक्षा, प्यार, रिलेशनशिप, वैवाहिक जीवन और स्वास्थ्य। सबसे पहले हम आपकी कुंडली में इस महीने के ग्रहों का गोचर देख लेते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। 2 मई को शुक्र वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। 10 मई को मंगल कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। 15 मई को बुध मेष राशि में मार्गी हो जाएंगे। 15 मई को ही वो सूर्य मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में चले जाएंगे और 30 मई को शुक्र मिथुन राशि से निकलकर कर्क राशि में चले जाएंगे। इस महीने बृहस्पति मेष राशि में रहेंगे, शनि कुंभ राशि में रहेंगे, राहु मेष राशि में और केतु तुला राशि में रहेंगे और चंद्रमा हर दो ढाई दिन के अंदर राशि परिवर्तन करते ही रहेंगे। इस महीने में मिथुन राशि के जातकों को बेहतरीन परिणाम मिलने की संभावना है। ऐसा इसलिए क्योंकि चार ग्रह आपकी कुंडली के एकादश यानी कि ग्यारहवें भाव में होंगे और वह अच्छी स्थिति में हैं और ये ग्रह हैं बृहस्पति, सूर्य, बुध और राहु। इसके अलावा शुक्र, मंगल और शनि भी अच्छी स्थिति में हैं। और अब हम आपके जीवन के विभिन्न पहलुओं पर एक नजर डालते हैं और देखते हैं कि यह महीना आपके लिए क्या लेकर आया है। इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। धन और वित्तीय स्थिति। शुभ ग्रह बृहस्पति जी आपकी कुंडली के एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं और इसके कारण मिथुन राशि के जातक अधिक धन कमाने की अच्छी स्थिति में हैं। दूसरी बात, राहु के एकादश भाव में होने से मिथुन राशि के जातकों को कुछ अनएक्सपेक्टेड लाभ मिल सकते हैं, लेकिन 10 मई के बाद कुछ जातकों को अधिक चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है। ऐसा आपकी कुंडली के छठे भाव के स्वामी मंगल का दूसरे भाव में उपस्थित होने के कारण हो सकता है। हालांकि मिथुन राशि के जातकों को अधिक खर्चों जैसी कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ अनचाही कमिटमेंट्स के कारण खर्चों में वृद्धि देखने को मिल सकती है। आपके पंचम भाव में केतु की उपस्थिति के कारण आप अपने बच्चों के स्वास्थ्य पर भी कुछ अतिरिक्त धन खर्च कर सकते हैं। करियर। मिथुन राशि के जातकों के लिए नौवें भाव में करियर के ग्रह शनि, करियर के ग्रह शनि क्यों? क्योंकि वो दसवें भाव के स्वामी हैं। तो शनि की उपस्थिति की वजह से धीमी गति से लेकिन स्थिर परिणाम देखे जा सकते हैं, ऐसी आप उम्मीद कर सकते हैं।
मिथुन राशि के जो जातक नौकरी पेशा हैं, उन्हें नौकरी में नए अवसर मिल सकते हैं, जबकि कुछ जातकों को नौकरी में पदोन्नति यानी कि प्रमोशन, इंक्रीमेंट आदि भी मिलने की संभावना है। आपको करियर में अच्छे अवसर और तरक्की की बेहतरीन गुंजाइश दिखाई दे सकती है। मिथुन राशि के जातक अपने कार्यस्थल पर अपने अद्वितीय कौशल का प्रदर्शन करने में मजबूत स्थिति में होंगे और अच्छी परफॉर्मेंस भी देंगे। कुछ मिथुन राशि के जातकों को नौकरी के सिलसिले में विदेश में पोस्टिंग या विदेश यात्रा के अवसर मिल सकते हैं। इस महीने बिजनेस ओनर्स के लिए भी काफी कुछ अच्छी संभावना है। यदि आप ईमानदारी से और सही दिशा में फोकस करके काम करते हैं तो आपको अच्छा मुनाफा मिलने और पार्टनरशिप से लाभ होने की संभावनाएं हैं। साथ ही व्यापार के सिलसिले में आप कोई नई पार्टनरशिप भी कर सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि क्या आप अपनी कुंडली का खुद विश्लेषण करना चाहते हैं या क्या आप एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर बनना चाहते हैं? अगर आपका उत्तर है हाँ, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमने ज्योतिष, अंक ज्योतिष यानी कि न्यूमरोलॉजी, Prashna Shastra के वीडियो कोर्सेस बनाए हैं, जिनके द्वारा आप भी बहुत आसानी से घर बैठे इन ज्योतिष विद्याओं को सीख सकते हैं। इन कोर्सेस को पाने के लिए हमने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जहां से आप इन कोर्सेस को प्राप्त कर सकते हैं। आइए अब बाकी के राशिफल के बारे में बात करते हैं। आपकी कुंडली के प्रथम भाव में और उसके बाद द्वितीय भाव में छठे भाव के स्वामी के रूप में मंगल की उपस्थिति या कहें तो गोचर आपको तनाव और अन्य स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं दे सकता है। साथ ही केतु पंचम भाव में विराजमान होंगे। ग्रहों की इस प्लेसमेंट के कारण कुछ जातकों को कंधे में दर्द, दांतों से संबंधित समस्याएं या पेट से संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन ये कुछ समस्याएं बहुत बड़ी समस्याएं नहीं होंगी। एकादश भाव में शुभ ग्रह बृहस्पति की उपस्थिति के कारण मिथुन राशि के जातकों को प्रेम के मामलों में सफलता मिलने की संभावना है, लेकिन सावधानी बरतना भी बहुत जरूरी है। क्योंकि मंगल छठे भाव का स्वामी होकर दूसरे भाव में उपस्थित होंगे, तो ऐसे में आपको जो घर परिवार में रिश्तेदार है उनके साथ समस्याओं, बहस, तकरार, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आदि का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही जो जातक शादी करने की कोशिश कर रहे हैं वे ग्यारहवें भाव में बृहस्पति और राहु की युक्ति के कारण सफलता प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक करें और शेयर करें। हम आगे भी बहुत से उपयोगी वीडियोस लाने वाले हैं। उन वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को भी ज़रूर क्लिक कर दें। हमेशा की तरह आप हमें अपना प्यार, सहयोग और सुझाव देते रहें। इससे हमें बहुत प्रेरणा, बहुत बल मिलता है। आने वाला समय आपके लिए मंगलमय, खुशहाल रहे, यही मेरी शुभकामनाएं हैं।